16 जनवरी से देश के 13 शहरों में कोरोना का टीकाकरण अभियान शुरू हो चुका है। 3000 वैक्सीनेशन सेंटर्स तैयार किए गए हैं और ये तय किया गया था कि हर एक सेंटर पर 100 लोगों को टीका लगाया जाएगा। गणित के हिसाब से अब तक तीन लाख लोगों का टीकाकरण तो हो ही जाना चाहिए था, मगर ऐसा हुआ नहीं। वीडियो में जानेंगे कि सरकार ने जिस तरीके से वैक्सीनेशन का प्लान बनाया था, वो फॉलो क्यों नहीं किया गया है। अब तक कितने लोगों का टीकाकरण हो चुका है, वैक्सीनेशन से अभी तक क्या साइड इफेक्ट सामने आए हैं, कितने लोग हॉस्पिटलाइज किए जा चुके हैं और बिहार में आज वैक्सीनेशन की क्या तैयारियां जारी है। मगर उसके पहले थोड़ी औपचारिकता कर लेते हैं। नमस्कार, मैं हूं सौम्या राठी और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि बिहार में वैक्सीनेशन के दूसरे सेशन में 301 केंद्रों पर आज वैक्सीनेशन की जा रही है और इसमें बिहार की राजधानी पटना के 17 सेंटर शामिल हैं। कल यानी कि रविवार को उन 13 राज्य जहां वैक्सीनेशन की शुरुआत हो चुकी है, उनमें से बस छह राज्यों में ही टीकाकरण का अभियान जारी था। उन छह राज्यों के नाम हैं अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, मणिपुर और तमिलनाडु। आपको बता दें कि पीएमसीएच में आज सुबह 9 बजे से ही वैक्सीनेशन की शुरुआत की जानी थी, मगर वो स्वास्थ्यकर्मी जिन्हें टीका लगाया जाना था वो खुद ही समय से नहीं पहुंच पाए, इसीलिए टीकाकरण की शुरुआत देर से हुई। सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर बिमल कारक से यह जानकारी मिली है कि आज दूसरे सेशन के टीकाकरण में शाम पांच बजे तक सौ लोगों का टीकाकरण कर दिया जाएगा और जिन्हें वैक्सीन लगाई जानी है उनकी सूची की वेरिफिकेशन का काम चल रहा है। आपको बता दें कि पारस हॉस्पिटल में भी आज दस बजे से टीकाकरण की शुरुआत हो चुकी है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि दो दिन से चल रहे टीकाकरण अभियान में अब तक दो लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है, जिनमें से सत्रह हजार के करीब लोगों को वैक्सीन रविवार को ही लगाई गई थी। आपको ये भी बता दें कि जितने लोगों को वैक्सीन लगाई गई थी उनमें से चार सौ सैंतालीस लोगों में साइड इफेक्ट देखने को मिले। तीन ऐसे लोग थे जिन्हें हॉस्पिटलाइज तक करना पड़ा था, लेकिन अच्छी बात यह रही कि इनमें से दो को अब तक डिस्चार्ज भी कर दिया गया है। आपको कोरोना के केस के आंकड़े भी एक बार बता देते हैं। रविवार को देश भर से करीब चौदह हजार नए मामले सामने आए हैं, जो जून से अब तक में सबसे कम है, और 145 लोगों के कोरोना की वजह से मरने की खबर भी सामने आई है। केरला और महाराष्ट्र से सबसे ज्यादा केसेस सामने आ रहे हैं। केरला से 5005 और महाराष्ट्र से करीब 4000 केस सामने आए हैं। कोरोना की वैक्सीन के साइड इफेक्ट सामने आने से कुछ लोगों को उन अफवाहों पर वापस यकीन होने लगा है जो वैक्सीन आने से पहले फैलाई जा रही थी। आपको ये भी याद दिला दें कि बहुत सारे राजनेता भी ऐसे हैं जिन्होंने वैक्सीन का बहिष्कार करने का मन बना लिया है। तो देखने वाली बात ये रहेगी कि क्या वो सच में इस टीकाकरण का हिस्सा बनते हैं या नहीं। वैक्सीनेशन का अभियान तो शुरू हो चुका है, लेकिन देश के हर कोने तक वैक्सीन पहुंचने में बहुत वक्त लगने वाला है। ऐसे में लोगों को चाहिए कि वैक्सीन आने की खुशी में संक्रमण के खतरे को नजरअंदाज ना करें और जितनी सावधानी बीते नौ महीनों से दिखा रहे हैं उसमें कोई कमी ना लाए, क्योंकि अगर ये भूल की गई तो शायद वैक्सीन से पहले कोरोना उन तक पहुंच जाएगा।
इसीलिए अगर ज़रूरी ना हो तो ट्रैवलिंग से परहेज करें, बिना मास्क अपने घरों से बाहर ना निकले, भीड़ भाड़ वाली जगह को अवॉइड करें और अपने हाथों को लगातार सैनिटाइज करते रहें। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो Janta Junction के पेज को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुँचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूँ सौम्या राठी, कैमरे के पीछे हैं पीयूष चौरसिया और आप देख रहे हैं Janta Junction.